हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं जलेबी। हमारी जो जलेबी बनकर तैयार हुई है, यह हलवाई जैसी बनी है, यह फूली हुई है, करारी है और ठंडी होने के बाद भी यह कुरमुरी है। तो हम इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक कप मैदा लेते हैं और एक कप हम दही लेते हैं। दही जो है हमारी ताज़ी है, अगर खट्टी दही हो तो भी ले सकते हैं, पर दो दिन से ज़्यादा पुरानी दही नहीं लेंगे। और साथ में हम लेते हैं एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से यह होगा कि जलेबी जो है वह करारी बनेगी। इन सभी को हम मिलाते हैं। हम अच्छे से इन सभी को मिलाएँगे। और अब हम देख रहे हैं कि इसमें पानी डालने की ज़रूरत है तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। एक बार में पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो यह पतला हो सकता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, मिलाएँगे। तो इस तरह से एक तिहाई कप इसमें पानी चला गया है। अब हम इसे अच्छे से फेंट रहे हैं। अब हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी सही है। इसे हम पाँच मिनट तक यूँ ही फेंटेंगे। हम इसे उठा उठा के इस तरह से गिराएँगे तो हम इसका धार देखेंगे। हम देख रहे हैं कि इसका जो धार है सही है, इसका जो फ्लो है सही यह गिर रहा है, इसका जो गाढ़ापन है यह भी सही है। जब हलवाई जलेबी छानते हैं तो जिस फ्लो से वह गिरता है, जैसा वह गाढ़ा होता है वैसा ही यह गाढ़ा है और उसी फ्लो से यह गिर रहा है। अब हम इसमें एक चुटकी नमक डाल देते हैं। नमक हम एक चुटकी से थोड़ा भी ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो यह नमकीन हो जाएगा। बस थोड़ा सा ही नमक डालेंगे ताकि हमने जो इसमें दही डाला है वह फर्मेट हो जाए। अब हम इसे एक मिनट मिला देते हैं और इसे ढककर रख देते हैं। अब हम चाशनी तैयार करेंगे। चाशनी तैयार करने के लिए हम एक गहरा बर्तन लेंगे और इसमें हम दो कप चीनी डाल देते हैं। गहरा बर्तन हमें इसलिए चाहिए ताकि जब हम चाशनी में जलेबी को डुबोएँगे तो वह नीचे चाशनी के अंदर नीचे तक डूबी हुई होनी चाहिए। अब हम इसमें एक कप पानी डाल देते हैं। साथ ही हम इसमें डाल देते हैं एक इलायची के दाने। हम चाहे तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें हम चुटकी भर खाने वाला रंग डाल देते हैं। चूँकि हलवाई रंग डालते हैं, इसलिए हम यहाँ रंग डाल रहे हैं। रंग डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना डालें। और हम देख रहे हैं कि इसमें उबाल आ गया है। उबाल आते हुए पंद्रह से बीस सेकेंड हो गए हैं। हम इस तरह से उंगली से इसे छू के देख रहे हैं तो उंगली में यह चिपचिपी सी लग रही है। इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन भी आ गया है। हमें चाशनी का तार नहीं बनाना है, बस थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा करना है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और जो हमने घोल तैयार किया था इसे हम एक मिनट फेंट लेते हैं। अब इसमें हम इनो डालेंगे। इनो जो हमारा है यह पाँच ग्राम का पैकेट है। आधा पैकेट इनो हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम इसमें अच्छे से मिलाएँगे। करीब एक मिनट तक हम इसे अच्छे से इसमें मिलाते हैं।
अब हम एक बर्तन में पौना इंच तेल डालकर इसे गर्म होने देंगे। तेल हम कोई सा भी ले सकते हैं, बिना फ्लेवर वाला तेल हो तो अच्छा रहेगा। बर्तन हम ऐसा लेंगे जिसकी तली फ्लैट हो, ऐसे में जलेबी छानने में आसानी होगी, जलेबी ओवरलैप नहीं होगी। अब हम जलेबी तलने के लिए एक कोन बनाएँगे तो इसके लिए हमने एक प्लास्टिक का पैकेट लिया है। कोई सा भी पैकेट ले सकते हैं, दूध का जो पैकेट होता है वह भी ले सकते हैं। और इसमें हम इस सारे घोल को डाल देंगे और इसमें हम ऊपर से रबड़ लगा देंगे और कोन को हम थोड़ा सा कैंची से काट देंगे। और अब हम इसे छानते हैं। देखिए, यहाँ हमने रबड़ नहीं लगाया था तो यह ऊपर से गिरने लगा है। हमसे यह गलती हुई है, इसलिए आपको यह दिखा रहे हैं ताकि आपसे यह गलती ना हो, आप इसमें रबड़ लगा लें। यदि आप रबड़ नहीं लगाते हैं तो आप इसे कसकर पकड़े रहें, जिससे यह ऊपर से नहीं फेंकेगा। तो इसे हम छानते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं हमारी जलेबी नहीं फूल रही है, क्योंकि जो हमारा तेल था वह मीडियम से कम गर्म था। इसलिए हमें यह ध्यान रखना होगा कि तेल का जो टेम्परेचर हो वह सही हो। तो पहला बैच हमने छान के निकाल लिया, अभी हम यहाँ दूसरा बैच डाल रहे हैं। तो हम देख रहे हैं कि हमारी जो यह जलेबी है यह फूल रही है, क्योंकि यहाँ तेल का टेम्परेचर सही है। तो जब हम जलेबी डालेंगे उस समय फ्लेम को हम लो कर लेंगे। एक बार जब हम इसमें जलेबी डाल लेंगे फिर फ्लेम को हम मीडियम टू हाई करके इसे छानेंगे। तो इसे हम दोनों तरफ से गोल्डन कर लेंगे। यह करारा होने लगा है। यदि तेल से ज़्यादा धुआँ उठ रहा हो या तेल हमारा ज़्यादा गर्म हो गया हो तो हम कम कर सकते हैं फ्लेम को। यदि हमें ऐसा लग रहा है कि फ्लेम कम है तो इसे हम थोड़ा सा तेज़ कर देते हैं और इसे हम मीडियम फ्लेम पे गोल्डन कर लेते हैं और यह दोनों तरफ से गोल्डन हो गए हैं। अब एक एक करके हम सारी जलेबी को निकाल कर सीधे चाशनी में डालेंगे। जब हम पूरी जलेबी को चाशनी में डाल लेंगे तो इसे हम तुरंत ही दाब के इसे चाशनी के अंदर कर लेंगे ताकि जो हमारा जलेबी है वह रस पी ले। तो इस तरह से हम चाशनी के अंदर इसे दाब दाब के इसे डुबो रहे हैं। यह पूरी तरह डुबा रहे तो इसके ऊपर हमने एक झंझरा रख दिया है जिससे वह दबा रहेगा, चाशनी के अंदर बैठा रहेगा, डुबा रहेगा, तो यह अच्छे से अंदर तक रस पी लेगा। अगर हम नहीं दाबेंगे यह ऊपर ही तैरता रहेगा, तब रस नहीं पिएगा। अब हमारा दूसरा बैच भी गोल्डन हो गया है। तो जो जलेबी चाशनी में डूबी हुई थी अब तक इसने रस पी लिया है। अब हम इसे निकाल कर अलग कर सकते हैं। तो इसे हम निकाल देते हैं। और जो हमारा दूसरा बैच का जलेबी गोल्डन हो चुका है, इसे हम एक एक करके निकाल के इसी रस में डाल देंगे और इसी तरह से ही हम बाकी घोल का जलेबी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ हलवाई जैसी जलेबी बनकर तैयार हो गई है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे।